आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
एवरीवन, क्वेश्चन है which of the following is correct statement. तो हमें करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करनी है about diborane, that means B2H6। इसको हमने क्या बोला, डाइबोरेन। इसके बारे में हमें करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करनी है। फर्स्ट स्टेटमेंट है B2H6 is a Lewis acid. Yes, that is a correct statement, क्योंकि जो B2H6 है ये NH3 के साथ कंबाइन होके एक एडिशन कंपाउंड फॉर्म करता है, B2H6 dot two N H three, it is two N H three. तो ये एडिशन कंपाउंड फॉर्म करता है किसके साथ में, NH3 के साथ में, इसके लोन पेयर्स को एक्सेप्ट करके, यानी कि ये एक लुईस एसिड है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट है all hydrogen and boron bonds in B2H6 are equal. तो अगर हम डाइबोरेन का स्ट्रक्चर बनाएं तो ये बोरोन है, इससे ये दो हाइड्रोजन अटैच्ड हैं एंड ये क्या है, ब्रिजिंग हाइड्रोजन्स हैं जो कि दो बोरोन एटम से अटैच्ड हैं एंड ये टर्मिनल हाइड्रोजन है। तो अगर हम बात करें तो ये जो टर्मिनल हाइड्रोजन है और बोरोन की जो बॉन्ड लेंथ है दैट इज शॉर्टर। ये जो बॉन्ड लेंथ है हम बोल सकते हैं कि जो टर्मिनल बॉन्ड लेंथ है between boron and hydrogen it is shorter than bridging bond length of boron and hydrogen, यानी कि ये जो बॉन्ड लेंथ है ये बड़ी होती है as compare to this one. तो ये स्टेटमेंट गलत है हमारी। नेक्स्ट है B2H6 has a planar structure, ये भी गलत है क्योंकि जो ये ब्रिजिंग हाइड्रोजन है ये जो अपर वाला है ये अबव द प्लेन प्रेजेंट होता है एंड ये लोअर वाला बिलो द प्लेन प्रेजेंट होता है एंड ये जो टर्मिनल हाइड्रोजन्स है ये इन द प्लेन प्रेजेंट होते हैं। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गई। नेक्स्ट है maximum number of hydrogen in one plane is 6। तो हमने अभी देखा कि जो ब्रिजिंग वाले हैं ये अबव और बिलो प्रेजेंट होंगे एंड एक प्लेन में टोटल कितने हाइड्रोजन प्रेजेंट हैं, टोटल 4 हाइड्रोजन प्रेजेंट हैं। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गई। हमारी करेक्ट स्टेटमेंट है ऑप्शन 1 में कि जो B2H6 है ये लुईस एसिड है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।